नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। पश्म बंगाल के विधान सभाच नौव में जबर्दस्त जीत दर्च करने के बाद बुद्वार को मम्ता बैनर जी ने एक बार फिर मुख्यमंत्री पद की शपत ले ली है। जगदीप धनकर ने हिंसा को लेकर चिंदा व्यक्त की। इसके बाद मम्ता ने भी तुरंथी राज़ेपाल को जवाब दे दिया। शपत के बाद मम्ता बैनर जी ने कहा कि हमारी प्राथ मिक्ता कोरोना संकट को काबू मिलाना है। सरकार सविधान और कानून के हिसाब से चलेगी। भारत एक शांदार लोगतंत्र है। जहां सरकार कानून के हिसाब से चलती है हम इस वक्त संकर से जूज रहे हैं। मुझे रिपोर्ट मिल रही है लोग बंगाल को लेकर चिंती थें। मैंने मुख्यमंत्री को भी इस बारे में अवगत कराया है। जनाओ के बाद जो हिंसा शुरू हुई वो लोगतंत्र के लिए खत्रा है। मुझे पूरी उमीद है कि मुख्यमंत्री तुरंथी राज्यमे कानून का राज लागू करेंगी। जगदीब धनकर ने कहा कि मुख्यमंत्री मेरी छोटी बेहन ममतब एनर्जी इस पर एक्शन लेंगी। क्योंकि लगतार तीसरी बार मुख्यमंत्री बनना असान नहीं होता है। मुझे उमीद है कि आप नए तरीके से शाशन करेंगी। I express hope and expectation that governance will be according to constitution and rule of law. India is a great democracy where power emanates from process of law. We are at the moment in a very difficult crisis. I am getting reports from within and outside the country. People are worried. I have been in touch with the Honorable Chief Minister. She has taken steps when I indicated to her. Our first priority is we must bring end to this senseless violence, horrendous violence that has affected society at large. Post-pol violence, if it is retributive, is antithetical to democracy. I have every hope that the Chief Minister on an urgent basis will take all steps to restore rule of law and ensure that those who have been hurt, particularly children and women, relief is accorded on a priority basis. I would also expect from the new government a new commitment, a new approach of cooperative federalism. It is a country where we survive only by adherence to constitutional prescriptions. I have every hope that the Chief Minister, my younger sister, would rise to the occasion. It is not usual for a person to get a third term in a row and I am sure she would do it. मम्तव अनर्जी ने राज़ेपाल की नसीहतों का तुरंत ही जवाब दिया. मम्तव अनर्जी ने माइक थामते ही कहा कि मैंने आज ही शपतली है. तीन महिने से राज्ये की पूरी सरकार चुनाव आयोग के हाथ में है. चुनाव आयोग ने इस दोरान कई अफसरों का तावादला किया, न्यूकती भी की है. जिन्होंने कोई काम नहीं किया है. ऐसे में अब वो कमान संभाल रही हैं और लोगों से शांती बनाय रखने की अपेल करती हैं. आपको बता दे कि ये पहली बार नहीं है जब मम्तव एनरजी और जगदीप धनकड में जुबानी जंग हुई हो. पिछले कारेकाल में भी कई बार ऐसा मौका आया जब मुख्यमंत्री और राजयपाल आमने सामने हुए हैं. बंगाल में चुनाओ के बाद से ही हिंसा का महौल हैं और राजयपाल ने मुख्यमंत्री से कानून व्यवस्था को लागू करने की अपील की है. फिलहाल इस खबर में इतना ही देश वा दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हैं.